Hello guys, welcome back my YouTube channel. So आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं खुद अपने mobile से ayushman card किस तरह से बनाते हैं। तो दिखाएंगे आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप आप अपने ही mobile से अपने घर बैठे बिना किसी जनसेवा केंद्र या किसी साइबर कैफ़े जाए खुद से अपने आप किस तरह से ayushman card बना सकते हैं। साथ ही अगर आपके ration card में छः मेंबर से ज़्यादा हैं या फिर छः मेंबर हैं तो आप अपने सभी मेंबर का ayushman card बना सकते हैं और हर साल पाँच लाख रुपए तक का मुफ्त इलाज का फ़ायदा उठा सकते हैं। तो बहुत ही बेस्ट ये आज की वीडियो होने वाली है। वीडियो को आप बिल्कुल भी स्किप ना करें। वीडियो में एकदम आपको लाइव दिखाने वाले हैं किस तरह से ayushman card अपने आप अपने mobile से बना सकते हैं, वो भी बिना किसी जनसेवा केंद्र या किसी के दफ्तर के चक्कर काटे हुए खुद बना सकते हैं अपने mobile से। तो सबसे पहले आप अपने mobile में प्ले स्टोर में आ जाएंगे। प्ले स्टोर में आने के बाद सर्च बार में टाइप करेंगे ayushman. ध्यान से देखिएगा, ayushman कुछ इस तरह से लिख देना है। उसके बाद सर्च करेंगे। अब देखिए यहाँ पर जो सबसे पहले वाला ऐप आपको दिखाई दे रहा है, ये वाला, इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। मेरे फ़ोन में ये पहले से इंस्टॉल है, मैंने इसको पहले से इंस्टॉल करके रखा हुआ है जिससे कि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। इसको ओपन करेंगे, कुछ इस तरह से ये ओपन होगा। जो परमिशन मांगे उसको अलाउ कर देना। नीचे देखने को मिलेगा आपको लॉगिन, लॉगिन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर इसको लॉगिन करने के दो तरीके हैं, बेनिफिशरी लॉगिन या फिर ऑपरेटर। तो बेनिफिशरी पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर अपना mobile नंबर फिल करेंगे, जो भी आपका mobile नंबर है। mobile नंबर फिल करने के बाद वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। प्रोसेसिंग your request, इस नंबर पर एक ओटीपी भेज दिया जाएगा, वो ओटीपी आपको नीचे फिल करना पड़ेगा। हमारा ओटीपी फिल हो चुका है। थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पर देखेंगे ये जो कैप्चा कोड आपको शो हो रहा है, सिक्योरिटी कोड, इसको सेम उसी तरह से फिल करेंगे जिस तरह से ये दिखाई दे रहा है। इसको बहुत ही अच्छे से फिल कर लेंगे। फिल करने के बाद लॉगिन पर क्लिक करेंगे।
अब ये देखिए प्रोसेसिंग योर रिक्वेस्ट, कुछ इस तरह से ये लॉगिन हो जाएगा। लॉगिन होने के बाद सबसे पहले अपने राज्य का चयन करेंगे, आप कौन से राज्य से हैं। सभी राज्यों के नाम आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो जैसे कि मैं उत्तर प्रदेश से हूँ तो उत्तर प्रदेश पर क्लिक करेंगे। आपका जो राज्य है वो आप अपने हिसाब से चूज़ करेंगे। उसके बाद स्कीम पर आएंगे दूसरे नंबर पर, यहाँ पर स्कीम में चूज़ करेंगे P M J A Y। उसके बाद सर्च बाय में देखें, सबसे पहले मिलेगा आपको फैमिली आईडी। एक होता है एच एच I D, अगर आपके पास एच एच I D है तो वो फिल कर सकते हैं, नहीं तो फैमिली आईडी में आप अपना ration card का जो नंबर होता है बारह अंकों का वो फिल करेंगे। और साथ ही आप चाहें तो आधार से भी सर्च कर सकते हैं, नाम से, लोकेशन से, बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। तो मैं इसमें ration card से दिखाने वाला हूँ कि किस तरह से बनाते हैं। तो फैमिली आईडी पर क्लिक करेंगे। उसके बाद अपने ज़िले का चयन करेंगे, आप कौन से ज़िले से हैं। उसके बाद यहाँ पर अपना ration card नंबर फिल करेंगे। यहाँ पर ration card नंबर थोड़ा अच्छे से फिल करेंगे जिससे कि मिसमैच ना हो पाए। राशन नंबर फिल करने के बाद सर्च पर क्लिक करेंगे। प्रोसेसिंग योर रिक्वेस्ट. अब इसको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे। यहाँ पर देखिए इस कार्ड पर तीन मेंबर हैं, लेकिन यहाँ पर सोर्स दिखाया गया है कि किस बेस पर यहाँ पर ये ayushman card दिए गए हैं। तो यहाँ पर दिया गया है बी ओ सी डब्ल्यू, जैसे कि वो पंजीकरण होता है, श्रमिक पंजीकरण, उस बेस पर यहाँ पर ये मेंबर ऐड किए गए हैं। अगर आपके ration card में छः मेंबर से ज़्यादा हैं तो वो आपको छः के छः यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। अब जैसे कि इसमें से दो तो वेरीफाई हो चुके हैं, ये अप्रूव हो चुके हैं, बन चुके हैं कार्ड। नीचे वाला देखेंगे, ये अभी नहीं बना है। आइडेंटिफाइड पर क्लिक करेंगे। वीडियो को स्किप नहीं करना है आपको बिल्कुल भी। अब यहाँ पर ऑथेंटिकेशन के लिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, Aadhaar, O T P, I R I S scan, fingerprint, face authentication. तो मैं इसको आधार ओ टी पी से करने वाला हूँ।
इस पर क्लिक कर देंगे। आप फेस से करना चाहें, जैसे कि आधार कार्ड से mobile नंबर लिंक नहीं है तो फेस पर कर सकते हैं, या फिर अगर आपके पास डिवाइस है बायोमेट्रिक तो फिंगरप्रिंट पर भी कर सकते हैं। मैंने ये ओटीपी पर किया है तो वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। अब देखिए कुछ इस तरह का कॉन्सेंट देखने को मिल जाएगा, आप इसको पढ़ भी सकते हैं, नहीं तो यहाँ पर यस करेंगे, अलाउ कर देंगे। अब जो इस आधार से mobile नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी भेज दिया गया है, वो ओटीपी यहाँ पर फिल करना पड़ेगा। ओटीपी यहाँ पर फिल कर दिया है। अब देखिए बेनिफिशरी जिसका हम बना रहे हैं उसकी इमेज शो हो गई है, उसका फ़ोटो भी कैप्चर करना पड़ेगा। फ़ोटो कैप्चर करने के बाद थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पर आपको सोर्स डिटेल मिल जाएंगी देखने को, जो भी डिटेल हैं, एड्रेस वगैरह सभी कुछ यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। डिफरेंस लेवल 98.75, इससे भी कुछ नहीं होगा, आप इसको जैसे शो कर रहा है करने दें। Additional information, do you have mobile number, अगर आप कोई दूसरा mobile नंबर देना चाहते हैं तो यस करेंगे, वरना नो पर रहने देंगे। रिलीजन में जो भी है, सन है, डॉटर है, वाइफ है, मदर है, जो भी है वो अपना चूज़ कर लेंगे। काफ़ी सारे ऑप्शन दिए हैं। उसके बाद ईयर ऑफ बर्थ चूज़ करेंगे। उसके बाद अपना पिन कोड फिल करेंगे। पिन कोड फिल करने के बाद थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पर अपने डिस्ट्रिक्ट का चयन करेंगे, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है। उसके बाद यहाँ से अपना एरिया चूज़ करेंगे, रूरल है या अर्बन है, गांव के रहने वाले हैं तो रूरल करेंगे और नगरीय क्षेत्र से हैं तो अर्बन करेंगे। उसके बाद अपनी सब डिस्ट्रिक्ट चूज़ करेंगे, जो भी आपकी सब डिस्ट्रिक्ट है। सब डिस्ट्रिक्ट चूज़ करने के बाद विलेज का नाम चूज़ करेंगे, जो भी आपकी विलेज है या आपका जो भी मोहल्ला पड़ता है, कस्बा। उसके बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे। E K Y C is complete and Ayushman card ready for download. Download card, download card पर क्लिक करेंगे। Please try after some time, ये भी डाउनलोड नहीं हो पा रहा है। ओके पर क्लिक करेंगे।
लेकिन हम इसको बाद में डाउनलोड कर सकते हैं एक सौ एक, दो दिन या तीन दिन के बाद। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करें। अगर आपको कोई परेशानी आ रही है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कीजिए। Thanks for watching.